इन दिनों सड़क हो या मंत्रालय हो या mumbai की हाउसिंग सोसाइटी हो, रीडेवलपमेंट का नाम बड़ा जोर में चल रहा है और mumbai के रीडेवलपमेंट में मायने रखता है सबसे सबसे किसी की पहल हो, जैसे गणेश जी की सबसे पहले पूजा होती है, ऐसे सबसे पहले किसी की जरूरत होती है, वो होता है आर्किटेक्ट, इंजीनियर्स, मतलब PEATA से जुड़ा हुआ एक ऐसा व्यक्ति जो उसकी प्लानिंग दे सके, उसकी फिजिबिलिटी रिपोर्ट दे सके। तो ऐसे दोनों महान हस्ती हमारे साथ में मौजूद हैं, जिन्होंने महान क्यों बोल रहा हूँ क्योंकि 40 सालों से जिन्होंने कंट्रीब्यूट किया इंडस्ट्री को, mumbai जैसे शहर को प्लानिंग में और आर्किटेक्ट में। एज ए आर्किटेक्ट मनोज दहीसरिया जी हमारे साथ में मौजूद है, फार्मर PEATA president हो चुके हैं, और फार्मर PEATA president तरुण भाई मोटा जी, दोनों, और PEATA प्रैक्टिशनर, इंजीनियर्स और आर्किटेक्ट और प्लानर, टाउन प्लानर, तो ये पूरा एसोसिएशन है इनका।
Town town planners association.
और यहाँ से ही प्लानिंग होती है, यहीं से फिर वो mumbai महानगर पालिका को DCPR जो बोलते हैं, नाइन्टी, नाइन्टी फोर टू दो हज़ार चौदह, फिर 2014 से 2034, 2034 का जो dp-dcr है। सर बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं 20, और इस तरह के जो सेमिनार्स होते हैं रेसिडेंशियल, बहुत अवेयरनेस बढ़ता है आप जैसी हस्तियां और आने से जो प्रोफेशनल्स है, मतलब खास तौर पे आम पब्लिक नहीं, जब प्रोफेशनल्स ये हैं जो सर्विस देंगे वहाँ पर जाकर उनको हाउसिंग सोसाइटी को, तो वो अवेयर होना, वो एजुकेट होना जरूरी है सर। इस जैसे सेमिनार से क्या अवेयरनेस बढ़ता है?
इसमें अवेयरनेस ऐसे बढ़ता है कि सोसाइटी जब भी हमें अप्रोच करती है वो बिल्कुल ब्लैंक होते हैं, उनको कुछ भी पता नहीं होता है। उनको खाली बगल में इनको चालीस टका मिला है, उनको पैंतीस टका मिला है, उनको बीस टका मिला है, बट हर प्रॉपर्टी का कैलकुलेशन अलग होता है, क्योंकि प्रॉपर्टी की सिचुएशन, लोकेशन, कौन से रोड पे हो आप, कितनी आपका प्लॉट की साइज़ है, कौन से आप सेक्शन में डेवलप करना चाहते हो। So there are so many parameters which I think architect and professional, I mean project management consultant only can analyze and prepare a project report and the feasibility report, and accordingly society redevelopment के लिए आगे जा सकती है। उन्हें पता चलता है कि हम कहाँ खड़े हैं, हमें कितना एक्सपेक्ट करना चाहिए डेवलपर से, या तो एक्स्ट्रा एरिया कितना मिलेगा, हमें कॉर्पस कितना मिलेगा, रेंट तो जो मार्केट में चल रहा है उतना तो देना ही पड़ेगा क्योंकि वो रीसेटलमेंट कर रहे हैं इसके लिए। तो ये सब मायने बहुत ही इम्पोर्टेंट रखते हैं रीडेवलपमेंट इश्यूज में।
बिल्कुल, रीडेवलपमेंट में सबसे बड़ा सवाल, आप 40 साल से हैं तरुण भाई, और मैं करीबन 10-12 साल से ये रीडेवलपमेंट जब से बढ़ा है तो हम लोग बाइट लेते हैं, सेमिनार ऑर्गेनाइज करते हैं, आपने देखा होगा, तो लोगों का एक ही सवाल होता है, हमको कितना एरिया मिलेगा। इससे ज्यादा सवाल क्यों नहीं होते सर? इससे मतलब इससे ज्यादा सवाल क्यों नहीं होते लोगों के, ये आपसे जानना चाहता
नहीं, नॉर्मली क्या होता है, उनको इंटरेस्ट वैल्यूएशन में होता है कि मेरा फ्लैट का वैल्यू कितना बढ़ गया।
हूँ। हाँ।
अभी बिल्डिंग तो जूनी ले ली, तभी वो जमाने में जो भी फ्लैट लिया था वो आज पीनट्स है, it is in thousands and today it is in crores. तो डिफरेंस बहुत है, और जितना ज़्यादा एरिया मिलेगा उतनी ज़्यादा वैल्यूएशन होगी। उसके बाद पार्किंग मिलेगा तो फ्लैट सेलेबल एरिया भी बढ़ेगा। तो दैट जो फ्लैट मेंबर है उनको उतना ही पांच आइटम में इंटरेस्ट होता है। रेंट कितना मिलेगा, कॉर्पस कितना मिलेगा, एरिया कितना मिलता है, पार्किंग मिलता है कि नहीं, और शिफ्टिंग चार्जेस। इसके सिवा उनको और कोई चीज़ में इंटरेस्ट नहीं होता है।
तो और सवाल क्या बढ़े ताकि आप उनको खातरी, जैसे लोग स्टॉल प्रोजेक्ट होते हैं तो कहीं ना कहीं उससे सवाल ज्यादा जिज्ञासा नहीं होती, इस वजह से होते हैं।
इसमें तो इसमें जैसे तरुण भाई ने बताया, पांच मुद्दे जो कमर्शियल एस्पेक्ट हैं वो तो सोसाइटी समझ लेती है, लेकिन बिल्डर की क्रेडिबिलिटी, वो कैसे फिनिशिंग देगा, टाइम में पूरा देगा कि नहीं, उनके पास पैसे हैं कि नहीं, फाइनेंशियल कैपेबिलिटी है कि नहीं, और अम्यूनिटीज़ हमें क्या मिल रही है, उस पर कंसंट्रेशन होता नहीं है। Actually that is the most important part. If आपको बिल्डिंग नए घर में जल्द से जल्द जाना है तो ये चीज़ चीज़ पे भी काफ़ी सारा आपको ध्यान रखना पड़ेगा। Then only you will be able to get the new flat in the new project.
Manoj भाई और तरुण भाई, एक लोगों का, हमारे ऑडियंस का काफी जिज्ञासा है कि जैसे नए घर में जाना जरूरी है लोगों को, लेकिन डेवलपर को भी जल्दी होती है कभी-कभी, तो वो क्लबिंग करता है, बहुत सारी चीजें करता है, तो आप क्या कहेंगे थर्टी थ्री इलेवन अभी स्कीम चल रही है, उसको क्लबिंग थर्टी थ्री सेवन बी से करो, उससे करो, तो क्या इसमें लोग खातरी करें, क्योंकि वो पीटीसी भी उसमें बहुत सारे इशूज हैं।
तो इसमें क्लबिंग करने का बेसिक इशू क्या है कि आपका पोटेंशियल बढ़ता है, तो डेफिनेटली सोसाइटी को भी रिटर्न ज़्यादा मिलेंगे, माना परसेंटेज आपको फ्लैट बड़ा मिलेगा और डेवलपर को भी अच्छा रिटर्न मिलेगा। लेकिन क्लबिंग करते वक्त बिकॉज इसमें डिपेंडेंसी आती है, आपको दूसरे प्रोजेक्ट के साथ क्लब करना है।
हम्म।
अभी वो क्लबिंग कोई कारण से दूसरे प्लॉट में प्रोजेक्ट्स में कुछ खामियां हैं और बिल्डिंग वेकेंट ही नहीं हुआ है तो इश्यूज हो सकते हैं। तो हमारा सलाह ये रहेगा कि आप जब भी वेकेट कर रहे हो, क्लबिंग का प्रोसीजर सारा कंप्लीट हो जाना चाहिए और फिर ही ये सब तहकीकात करके आपको पोजीशन डेवलपर को हाथ में देना चाहिए।
बिल्कुल, बहुत इंपॉर्टेंट बात कही कि सर थर्टी थ्री इलेवन में यदि पीटीसी में जा रहे हैं लोग तो क्या सावधानी क्या बरतें ताकि लोगों के साथ में, तो ये सबसे बड़ा एरिया कि पाँच किलोमीटर के अंदर ही आप कर सकते हो क्लबिंग, तो क्या सावधानी बरतें आपकी?
एक तो वार्ड टू वार्ड परमिटेड है या एडजॉइनिंग वार्ड परमिट है या within the five kilometre maximum, ये तीन क्राइटेरिया देखना है। ईस्टर्न टू ईस्टर्न है, वेस्टर्न टू वेस्टर्न है। तो अब बेसिकली जब जब हम कोई भी स्कीम क्लब करते हैं तो उसका सिचुएशन देखना चाहिए कि because that is created out of thirty three ten, thirty three ten में जो सेल कंपोनेंट है वो थर्टी थ्री इलेवन में लोग वापरते हैं फ्लैट कंपोनेंट करके। तो उसकी वेदर तो बिल्डिंग की स्टेटस क्या है, उसमें कोई फ्लैट वाला गया है, कोई लिटिगेशन खड़ा है, कोई कोई भी कारण से अगर वो प्रोजेक्ट लेट होता है तो आपका ये प्रोजेक्ट डिले हो जाएगा। बिकॉज आपका कंबाइन तो आपने कर दिया, <clears throat> फिर फिर ऐसा करना पड़ेगा, वापस ये डिलीट करना पड़ेगा कॉम्बिनेशन और कोई थर्ड पार्ट से और प्लॉट से आपको कंबाइन करना पड़ेगा। तो ये प्रोसीजर में बहुत टाइम होता है, प्लस खर्चा, खर्चा ही बहुत होता है, टाइम भी ज़्यादा।
वो टाइम भी ज़्यादा जाएगा। तो ये 3311 जो पीटीसी स्कीम अभी mumbai में लोकप्रिय हो, तो हमारे हाउसिंग सोसाइटी के तमाम दर्शक जो रीडेवलपमेंट में जाना चाहते हैं वो अलर्ट हो जाएं और हमारे दोनों द्वारा, एक्सपर्ट द्वारा जो टिप्स दी गई वो जरूर इसको समझें और अपनी सोसाइटी में यदि आप ये वीडियो लीगल ओपिनियन के जरिए रख सकते हैं तो वो वीडियो का इस्तेमाल कर सकते हैं आप, नो इशूज।
यस।
तो बाकायदा एकदम लीगल, हमारा जो MahaSeWA News चैनल एकदम लीगल फॉर्मेट में रहता है, जो एक्सपर्ट बोलते हैं वो बाकायदा संविधान और कानून के हिसाब में होता है, वो DCPR 2034 हो या एमसीएस एक्ट हो या बायला से रिलेटेड हो। सीए रमेश प्रभु जी के नेतृत्व में ये जो सेमिनार एकदम अद्भुत रखा गया, जिसमें 2 दिन के गौतम चटर्जी साहब भी आए, काफ़ी आईएसआर जो रिटायर हो वो लोग आए। तो इस तरह के सेमिनार से काफ़ी अवेयर और एजुकेशन मिलता है। आप लोग भी इसमें शामिल हो सकते हैं जो प्रोफेशनल्स हैं। मैं सुनील शर्मा, कैमरामैन अविनाश शिंदे के साथ में MahaSeWA News mumbai.